प्यारे बंधुओं, मैं अपने इस सेवेंटी थर्ड तिहत्तरवां वीडियो में बात करने जा रहा हूँ मेंटेनेंस के बारे में। मेंटेनेंस जो है वो चार कैटेगरी में बांटा जाता है नॉर्मली। वो चार कैटेगरी कौन कौन है? Corrective and breakdown maintenance number one. दूसरा है scheduled maintenance and preventive maintenance, and चौथा है प्रिडिक्टिव मेंटेनेंस। कई सारे मेंटेनेंस के जानकार लोग जो है करेक्टिव मेंटेनेंस और ब्रेकडाउन मेंटेनेंस को एक साथ साध, सा, एक साथ शामिल करके अपॉर्चुनिटी मेंटेनेंस करते हैं, लेकिन ये शब्द जो है कई बार उतना उपयुक्त जैसा नहीं लगता है। एनीवे, और scheduled maintenance and preventive maintenance को टोटल प्रोडक्टिव मेंटेनेंस डिक्लेयर करते हैं, लेकिन इसका भी कई बार जो है इसका शब्द उतना उपयुक्त नहीं लगता है। बट एनीवे, मैं चर्चा करूंगा सभी मेंटेनेंस के बारे में अलग-अलग मैं चर्चा करूंगा। पहले हम चर्चा कर, कर लेते हैं करेक्टिव और ब्रेकडाउन मेंटेनेंस को। ये जो मेंटेनेंस जो है हमको जो है एक अनवांटेड ये मेंटेनेंस है। ये जो है ब्रेकडाउन के बाद होता है, तो इक्विपमेंट फेल्योर के बाद होता है, तो ये छोटे मोटे इंडस्ट्री में छोटे मोटे इक्विपमेंट के लिए तो चल जाता है, लेकिन बड़े इक्विपमेंट बड़े इंडस्ट्री के लिए बड़ा ही ये इंजूरियस होता है। इसमें जो है टाइम फिक्स्ड नहीं होता है, जिसके लिए क्या होता है कि एक कितना लॉस होगा, टाइम का लॉस होगा, प्रोडक्शन का लॉस होगा, और इसका जो है ऑकवर्ड टाइम है और टाइम में कभी काम अरेंज करना पड़ता है, ओवर टाइम मैन पावर अरेंज करना बहुत डिफ़िकल्ट होता है। तो ये जो है अनवांटेड रेदर डिफ़िकल्ट ये मेंटेनेंस है, तो इसको अवॉइड करने के लिए भी हमको विचार करना पड़ेगा, जिसके बारे में मैं आगे विचार करूंगा। ये जो है इसके चलते लॉस ऑफ प्रोडक्शन होता है, प्रोडक्शन लॉस होता है, बहुत नुकसान के तरफ चला जाता है। प्लांट कंडीशन भी बहुत बुरी तरह डिटोरेट करता है, प्लांट कंडीशन मुश्किल में चला जाता है। ये जो है loss of either man, machine और मटेरियल का भी कभी-कभी करता है, ये अनसेफ सिचुएशन क्रिएट करता है, प्रॉफिट का नुकसान करता है, और जो है कई बार इसको जो है इक्विपमेंट का लॉस इसको बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाता है। तो ये जो करेक्टिव और ब्रेकडाउन मेंटेनेंस करते हैं, ये जो है इसको अवॉइड करने के लिए हमको जो है कुछ एक्शन लेना पड़ेगा जिसको हम फर्दर बात करेंगे। अब जो है दूसरा मेंटेनेंस हम बात करेंगे शेड्यूल्ड मेंटेनेंस। शेड्यूल्ड मेंटेनेंस जो है इसका प्रिंसिपल है stitch in time saves nine. इस सही समय में इसका थोड़ा सा रिपेयर वर्क कर देने से, थोड़ा सा काम करने से ये हमको बड़ा बड़ा ब्रेकडाउन बचाता है, अवेलेबिलिटी बढ़ाता है, प्रॉफिट बढ़ाता है। तो ये शेड्यूल्ड मेंटेनेंस तो किया जाना चाहिए। ये कैसे होता है, ये जो है इसका प्राइमरी वर्क से स्टार्ट करते हैं। इंस्पेक्शन इसमें ज़रूरी है, टाइमली इंस्पेक्शन होना चाहिए, टाइमली लुब्रिकेशन होना चाहिए और ये माइनर रिपेयर वर्क से इसका काम निकल जाता है। माइनर रिपेयर से अगर काम नहीं चलता है तो इसके बाद जो है ओवरहॉल का भी प्लानिंग किया किया जाता है। इसके बाद से इसमें ऑयल का बदलना अगर बड़े इक्विपमेंट है, टैंक को क्लीन करना, वाटर टैंक हो, ऑयल टैंक हो, क्लीन करना, ये सब काम इसमें आता है। हमारा जो है <clears throat> दूसरा जो मेंटेनेंस है that is preventive maintenance. Preventive maintenance जो है यही हमको मेंटेनेंस जो है ब्रेकडाउन से बचाता है। प्रिवेंटिव मेंटेनेंस का है कि इसको बोला जा सकता है कि preventive prevention is better than cure. तो हम इसमें जो प्रिवेंशन करते हैं तो हमारा ब्रेकडाउन एक घटता है। ये जो है अपने मेंटेनेंस शेड्यूल में फिक्स टाइम में फिक्स्ड इंटरवल में किया जाता है। इसमें जो है मशीन के वीक पॉइंट को पकड़ा जाता है और वीक पॉइंट पकड़ करके इंस्पेक्शन के दौरान उसको अटेंड किया जाता है। माइनर वर्क होने के होने के साथ साथ ही इसको अटेंड कर दिया जाता है। इससे क्या फ़ायदा होता है कि बड़े काम बच जाते हैं। और लेकिन एक बात और कहा जाता है, ये कहा जाता है कि पीएम जो है जहाँ ज़रूरत हो वहाँ नहीं भी करना चाहिए। हमारे एक बहुत से बड़े अनुभवी थे, वो सलाह दिया करते थे कि पीएम ऊपर से कर लो, जहाँ ज़रूरत नहीं है मशीन को डिस्टर्ब मत करो। मशीन को कई बार डिस्टर्ब करने से फिर उसमें मेंटेनेंस एक्टिविटीज़ बढ़ जाती है और ब्रेकडाउन की फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है। तो इसलिए <clears throat> जहाँ अनवांटेड पीएम है नहीं करना चाहिए, बट इंस्पेक्शन करना चाहिए under PM activity, PM schedule time, वो हमारा इक्विपमेंट हेल्थ के लिए सही रहता है। <clears throat> लेकिन प्री प्रिवेंटिव मेंटेनेंस ये जो है प्रिवेंटिव मेंटेनेंस ये इसको अवॉइड नहीं करना चाहिए, इसको अवश्य करना चाहिए। इसे करने से हमको जो है अवेलेबिलिटी और प्रॉफिट, बड़े काम से बचना, ये सबसे हमको ये बचाता है, ब्रेकडाउन बचाता है, डाउन टाइम बचाता है। इससे बहुत फ़ायदे हैं। ये और टाइम में काम करने से बचाता है और सेफ्टी भी बढ़ाता है, मैन मशीन मटेरियल का सेफ्टी बढ़ाता है। इस तरह जो है इसका जो है किया जाना अति आवश्यक है और इसको जो है इसको जो हमेशा लोग अपने हर इक्विपमेंट के बिहेवियर के हिसाब से शेड्यूल और प्रिवेंटिव मेंटेनेंस का शेड्यूल बनाया जाता है, उसके हिसाब से करना चाहिए और किया जाता है। अब हम जो है ये इससे हमको जो है फ़ायदा ये होता है कि बेटर क्वालिटी ऑफ वर्क मिलता है। बेटर क्वालिटी ऑफ वर्क मिलने से जो है हमारा अवेलेबिलिटी ये सब का बहुत बेनिफिट होता है और जो है हमारा सेफ्टी भी इससे हमको इम्प्रूव होता है और, और जनरेशन में इम्प्रूवमेंट होता है, स्क्रैप जनरेट कम होता है। तो इसलिए हमारा प्रिवेंटिव मेंटेनेंस इक्विपमेंट के बिहेवियर के हिसाब से डिसाइड करना चाहिए जुडिशियसली और करना चाहिए। और ये जो है प्लांट की लाइफ को भी बढ़ाता है, आदमी जो काम करते हैं उसका स्किल बढ़ाता है। ये सब जो है काम, ये हमको प्रिवेंटिव मेंटेनेंस से इस सब का फ़ायदा होता है। छोटे प्रॉब्लम को सही समय में ये जो पकड़ लिया जाता है, इसका पकड़ने से जो है बड़े काम से और मुश्किल काम से हम बच जाते हैं। अनप्लान्ड वर्क से हम इससे बचते हैं। जो कभी अनप्लान्ड वर्क आने की संभावना होती है, अगर प्रिवेंटिव मेंटेनेंस कायदे से हो तो अनप्लान्ड वर्क से हम बच जाते हैं। और ये जो है हमको इन्वेंट्री कंट्रोल करने में भी मदद करता है। इस तरह काफ़ी बेनिफिशियल होता है और इसको जो है हर समय विदाउट फेल ये करना चाहिए, अपने शेड्यूल्ड टाइम से, और इसका प्लानिंग किया जाना चाहिए। तो this is better than any other maintenance. ये जो फेलियर कम होगा, इस पर नेग्लिजेंसी होगी तो फिर मैं ब्रेक डाउन बढ़ता है। अब ब्रेक डाउन बढ़ता है तो उसके बारे में चर्चा कर चुका हूँ कि हमारा उसमें loss of time, loss of availability, loss of profit और अनसेफ सिचुएशन सबका उसमें रिस्क बढ़ जाता है। इसलिए इसको स्ट्रिक्टली फॉलो करना ज़रूरी है। तो इसके साथ ही मैं अभी अपना नेक्स्ट वीडियो में और लास्ट पॉइंट में C B M condition based monitor के बारे में चर्चा करेंगे, जो कि एक बहुत बड़ा इम्पॉर्टेंट मेंटेनेंस वो भी है और इक्विपमेंट के हेल्थ के मेंटेन करने के लिए। और वो करने से हमारा जो है ब्रेकडाउन करीब करीब वो नहीं के बराबर जैसा हो जाता है, फिर भी अगर हो जाता है तो ब्रेकडाउन का काम करना ही होता है। इसी के साथ मैं अपने वीडियो को विराम देता हूँ और आप लोगों से अनुरोध है कि इसको लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, ताकि ये सूचना नए इंटरनेट के पास, नए लोगों के पास जाए तो उनको पता चले कि कितने तरह के मेंटेनेंस होते हैं और किसके क्या फ़ायदा है, किसमें कितना सीरियसनेस रखना चाहिए। इन्हीं के साथ जो है thank you very much, जय हिंद।